लोकपाल में भ्रष्टाचार की शिकायत कैसे करें? हेलो दोस्तों, BKJ legal में आपका स्वागत है। आज चर्चा करेंगे लोकपाल के बारे में। लोकपाल का गठन लोकपाल एवं लोकायुक्त अधिनियम 2013 के तहत किया गया है। यह एक बहुसंख्यक निकाय है। लोकपाल का अर्थ है लोगों का रक्षक। इस टॉपिक में चर्चा करेंगे कि लोकपाल क्या है, लोकपाल की संरचना क्या है, लोकपाल के दायरे में कौन है, लोकपाल क्या कार्य करता है, लोकपाल में शिकायत कैसे करें। टॉपिक शुरू करने से पहले आप लोगों से अनुरोध है कि इसे ध्यान से पढ़ें या सुनें। अच्छा लगने पर सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें एवं बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। चलते हैं टॉपिक पर। लोकपाल क्या है? लोकपाल उच्च सरकारी पदों पर आसीन व्यक्तियों द्वारा किए जा रहे भ्रष्टाचार की शिकायत सुनने एवं उस पर कार्यवाही करने के लिए सृजित पद है। लोकपाल की संरचना क्या है? लोकपाल में एक अध्यक्ष एवं अधिकतम आठ सदस्यों से मिलकर बना है। इसमें चार सदस्य न्यायिक होते हैं। न्यूनतम 50 परसेंट सदस्य एस सी एस टी अल्पसंख्यक एवं महिलाएँ होती हैं। इसका अध्यक्ष सुप्रीम कोर्ट के पूर्व मुख्य न्यायाधीश या न्यायाधीश या उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश होते हैं। इनकी नियुक्ति भारत के प्रधानमंत्री, भारत के मुख्य न्यायाधीश या मुख्य न्यायाधीश के द्वारा नामित व्यक्ति, लोकसभा के अध्यक्ष एवं विपक्ष के नेता, भारत के राष्ट्रपति द्वारा नामांकित एक प्रसिद्ध न्यायविद चयन समिति में होते हैं। इनका कार्यक्षेत्र पूरा भारत है। यह विदेशों में कार्यरत भारतीय लोक सेवकों पर भी लागू होता है। लोकपाल के दायरे में कौन है? इसके दायरे में भूतपूर्व प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री, वर्तमान एवं पूर्व केंद्रीय मंत्री, केंद्र सरकार के सभी क्लास वन अधिकारी, सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों में क्लास वन के समक्ष अधिकारी और गैर सरकारी संगठनों के निदेशक और अन्य अधिकारी जो जनता से निधि प्राप्त करते हैं, जो कि विदेशों से 10 लाख तक की आय प्राप्त करते हैं और वे जो सरकार से एक करोड़ रुपए की मदद प्राप्त करते हैं। अधिनियम यह भी प्रावधान करता है कि सार्वजनिक अधिकारी सेवा में शामिल होने के 30 दिनों के अंदर अपनी संपत्ति एवं देनदारी की जानकारी सरकार को देंगे।
लोकपाल का कार्यालय Lokpal of India plot number छः, phase two, institutional area, Vasant Kunj, New Delhi ग्यारह लाख सत्तर है। लोकपाल का number nine one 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 two six one two five zero one seven और nine triple one two six one two one three two nine है। लोकपाल में शिकायत कैसे करें? लोकपाल में कंप्लेन करने के लिए एक फॉर्मेट है जिसमें ए, बी, सी और डी चार पार्ट्स हैं। ए में शिकायतकर्ता का डिटेल्स होता है, बी में अगर किसी ऑर्गेनाइजेशन या बोर्ड या कंपनी ईटीसी के तरफ से कंप्लेन किया जा रहा है तो उसका डिटेल्स रहता है, सी में जिसके विरुद्ध में कंप्लेन रहता है उसका डिटेल्स दिया जाता है, डी में एफिडेविट होता है। शिकायत का फॉर्मेट नेट के माध्यम से निकाला जा सकता है। Complain Lokpal online module email complain to Lokpal at the rate of G O V dot in पर किया जा सकता है। पोस्ट के माध्यम से और लोकपाल के काउंटर पर भी शिकायत जमा किया जा सकता है। यदि शिकायत ऑनलाइन दर्ज की जाती है तो मूल शपथ पत्र और दस्तावेज सहित ऑनलाइन उत्पन्न पीडीएफ की एक हार्ड कॉपी शिकायत दर्ज करने की तारीख से पंद्रह दिनों के भीतर भारत के लोकपाल कार्यालय में जमा की जानी चाहिए। इन्वेलप के ऊपर complaint to Lokpal of India under Lokpal और लोकायुक्त एक्ट बीस सौ तेरह स्पष्ट रूप से लिखा रहना चाहिए। लोकपाल के क्या कार्य हैं? लोकपाल को कुशासन, अनुचित लाभ पहुंचाने या भ्रष्टाचार से संबंधित मामलों की जांच शिकायत आने पर कर सकता है या स्वतः संज्ञान ले सकता है। लोकपाल आरोपी लोक सेवकों के खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई की अनुशंसा भी कर सकता है। यह विशेष अदालत में भ्रष्टाचार का मामला दर्ज करवा सकता है। लोकपाल अदालत या वैधानिक न्यायाधिकरण से हुए किसी भी फैसला के संबंध में किसी प्रकार की जांच नहीं कर सकता है। लोकपाल के पास जांच निदेशक के नेतृत्व में एक जांच टीम भी होती है जो भ्रष्टाचार या अन्य शिकायत आने पर प्रारंभिक जांच भी कर सकता है। लोकपाल अपने उद्देश्यों में तभी सफल हो सकता है जब इन्हें जनता का सहयोग प्राप्त हो एवं लोकपाल के सदस्य ईमानदारी एवं निष्ठा से अपने कार्यों का संपादन कर सकें। धन्यवाद। जय भारत।